हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको जो क्रीम बताने जा रही हूँ, इसे लगाने से आपके चेहरे पे जितना भी ड्राइनेस है वो दूर हो जाएगा। साथ में आपके चेहरे पे जितने भी दाग धब्बे हैं, jhaiyan हैं या फिर झुर्रियाँ आ गई है तो वो भी दूर होने वाली है। काफ़ी अच्छी क्रीम है, इसे लगाने से आपके चेहरे पे एक बार में ही बहुत अच्छा फ़र्क आने वाला है। आपके चेहरे की जो प्रॉब्लम है दाग धब्बों की, झाइयों की, वो तो दूर होगी। साथ में अगर आपके चेहरे पे टेनिंग हो चुकी है तो वो भी दूर हो जाएगी। आपका कलर है ना वो फेयर दिखाई देगा। बहुत ही अच्छी क्रीम है, इसे लगाइएगा ज़रूर। जब आप लगाएंगे तो इससे आपके चेहरे की हर प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। साथ में आपकी skin काफ़ी सॉफ्ट होने वाली है। और अगर आपके चेहरे पे झुर्रियाँ आ गई है या फिर सर्दी की वजह से आपकी skin बहुत ज़्यादा ड्राई हो रही है तो वो भी ठीक हो जाएगी। काफ़ी अच्छी क्रीम है, इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इसे लगाने से एक बार में ही आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। तो चलिए फटाफट से देखते हैं इस क्रीम को किस तरह से बनाना है, किस तरह से लगाना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस क्रीम को बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ राइस पाउडर। जो बारीक राइस पाउडर आता है आपको वही लेना है, आपको मोटा बिल्कुल भी नहीं लेना है। आप चाहें तो घर पे भी बना सकते हैं, लेकिन बिल्कुल पाउडर बनाना है आपको। तो यहाँ पे मैंने चावल का आटा लिया है, दो चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे चावल का आटा लिया है। तो फ्रेंड्स, इस बात का ध्यान रखें, आपको दो चम्मच ही चावल का आटा लेना है। ये हमारे चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। चावल का आटा जो है हमारे चेहरे की जितनी भी दाग धब्बे, jhaiyan होती है उन्हें दूर करता है। साथ में हमारे skin को बहुत ज़्यादा टाइट बनाता है, ग्लो लाता है। ये और ये जो चावल का आटा जो है ना हमारे चेहरे पे स्क्रब का भी बहुत अच्छा काम करता है। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक चम्मच ग्लिसरीन। फ्रेंड्स, ग्लिसरीन हमारी skin को मॉइस्चराइज करती है, हमारे चेहरे पे जितनी भी झुर्रियाँ आती हैं उन्हें दूर करती है, जितना भी ड्राइनेस होता है हमारे चेहरे पे उसे दूर करती है, हमारे चेहरे पे बहुत अच्छा ग्लो लाती है। तो इस क्रीम के अंदर हम एक चम्मच ग्लिसरीन का यूज करेंगे। और अगर आपकी skin बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप इसके अंदर थोड़ी ग्लिसरीन और ले सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ आधा चम्मच के करीब olive oil. Friends, olive oil जो है ना हमारे चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। हमारी skin पे जितना भी ड्राइनेस होता है या फिर झुर्रियाँ होती है, हमारे चेहरे पे ग्लो नहीं है, हमारी skin बहुत ज़्यादा डल सी रहती है तो उसे ठीक करता है। अगर आपके पास ऑलिव ऑयल नहीं है तो मैं आपको बता देती हूँ, आप इसकी जगह बादाम का तेल ले सकते हैं या फिर आप चाहें तो दो विटामिन ई की कैप्सूल ले सकते हैं। लेकिन इसके अंदर आपको कोकोनट ऑयल बिल्कुल भी नहीं लेना है, वरना ये क्रीम आप स्टोर नहीं कर पाएंगे, क्योंकि कोकोनट ऑयल जो है सर्दियों में जम जाता है। तो यहाँ पे मैंने ऑलिव ऑयल लिया है आधा चम्मच। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा मैं लेमन का रस ले रही हूँ।
लेमन का रस जो है हमारे चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसके अंदर विटामिन सी होता है, ये हमारे चेहरे पे बहुत अच्छा निखार लाता है, दाग धब्बों को, झाइयों को दूर करने में बहुत अच्छी हेल्प करता है लेमन का रस। तो यहाँ पे थोड़ा सा लेमन का रस लेना है। अगर आपको लेमन का रस बिल्कुल भी सूट नहीं करता है तो देखिए आप इसे स्किप कर सकते हैं, कोई बात नहीं है। ये क्रीम बहुत अच्छा काम करेगी चेहरे पे। अगर आप लेमन का रस लेते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है, अगर नहीं लेते हैं तो कोई बात नहीं, हम इसकी जगह लेंगे दही। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे लेमन का रस और दही दोनों का यूज़ किया है। दोनों ही हमारे चेहरे के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। हमारे चेहरे की जितनी भी टेनिंग होती है उसे दूर करते हैं, झाइयों को दूर करते हैं, दाग धब्बों को दूर करते हैं और साथ में हमारे कलर को फेयर बनाते हैं। यहाँ पे मैंने दही लिया है और दही को अच्छे से मिक्स कर लेना है इसके अंदर और इस क्रीम को इतना मिक्स करना है कि ये अच्छे से क्रीम की तरह बन जाए। तो आपको ध्यान रखना है इसे थोड़ी देर के लिए अच्छे से मिक्स करना है। जब आप अच्छे से मिक्स करेंगे तो ये क्रीम की तरह बन जाएगी। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी क्रीम बनी है, बहुत अच्छी क्रीम बनती है। और जब आप लगाएंगे ना तो आप एक बार में ही अपने चेहरे पे फ़र्क देखेंगे। आपकी स्किन बहुत ज़्यादा रूखी सूखी बेजान ड्राई है तो वो भी ठीक हो जाएगी। अगर आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा jhaiyan आ गई है या फिर पिंपल्स के दाग हो चुके हैं, झुर्रियाँ आ गई है तो उन्हें भी ठीक करेगा। तो मैंने इस क्रीम को बना लिया है, कुछ इस तरह से बनाना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। आपको दही थोड़ा-थोड़ा करके डालना है, इसे ज़्यादा पतला नहीं बनाना है। तो आपको इस तरह से क्रीम बना लेनी है, ना ही गाढ़ा बनाएं ना ही पतला बनाएं, एक क्रीम की तरह अच्छे से बना लें। अब आपको क्या करना है, एक कोई भी साफ सुथरी खाली डिब्बी लेनी है और उसके अंदर आपको इस क्रीम को स्टोर कर लेना है, ठीक है। तो आपको इसे स्टोर करके फ्रिज के अंदर रख देना है। आप चाहें तो इसे पाँच से सात दिन यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। बहुत ही अच्छी क्रीम है आपके चेहरे के लिए। आप चाहें तो इसे हाथों पे भी लगा सकते हैं। अगर आपके हाथ जो हैं बहुत ज़्यादा ड्राई हैं, आपके हाथों की स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है या फिर आपके हाथों पे झुर्रियाँ आ गई है तो आप इसे हाथों पे भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको एक डिब्बी में डाल लेना है और फ्रिज में रख देना है। जब आप लगाएं अपने चेहरे पे तो लगा सकते हैं। आप इसे रोज़ तो नहीं लगाना है, या तो एक दिन छोड़ के एक दिन लगा लीजिए या फिर पाँच दिन तक कंटिन्यू लगा सकते हैं आप इसे। तो आपको क्या करना है, आप इसे स्टोर कर लें और जब भी टाइम मिले आप इसे लगा लें पूरे चेहरे पे। किस तरह से लगाना है वो देख लेते हैं, तो चलिए इसे लगाते हैं। अब आपको लगाना कैसे है, आपको लगाना है इसे फेस को वॉश करने के बाद अच्छे से पहले फेस को साफ़ कर लेना है, उसके बाद इस क्रीम को लगाना है। आप चाहें तो दिन में लगा सकते हैं, आप चाहें तो नाइट में भी लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छी क्रीम है। आप क्या करें, इसे थोड़ा-थोड़ा लेके पूरे चेहरे पे लगाएं। उसके बाद आपको हल्के-हल्के हाथों से मसाज करनी है। इस बात का ध्यान रखना है, आपको मसाज करनी है, जितना अच्छे से मसाज कर सकें बस उस तरह से आपको अच्छे से मसाज करनी है, ऊपर की तरफ मसाज करनी है, नीचे की तरफ बिल्कुल भी नहीं करनी है। हल्के हल्के हाथों से मसाज करनी है पूरे चेहरे पे। मसाज करने से आपके चेहरे पे जितनी भी डेड skin है वो निकल जाएगी। आपके चेहरे पे जितने भी दाग धब्बे हैं, jhaiyan हैं या फिर आपके चेहरे पे ग्लो नहीं है तो वो आप देखिएगा बहुत अच्छा ग्लो आएगा। आपके चेहरे पे जितनी भी प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगी। झुर्रियाँ आ गई है आपके चेहरे पे तो वो भी ठीक होने वाली है। तो काफ़ी अच्छी क्रीम है, आपको अच्छे से मसाज कर लेनी है पूरे चेहरे पे। एक से दो मिनट अच्छे से मसाज करनी है, आप चाहें तो तीन मिनट भी कर सकते हैं। हल्के हल्के हाथों से मसाज करें, उसके बाद अपने फेस को वॉश नहीं करना है। तो मसाज करने के बाद आपको क्या करना है, एक गीला कपड़ा लेना है। गीला कपड़ा जो है ना गर्म पानी में भिगो लेना है। उसके बाद उसी से अपने पूरे चेहरे को साफ कर लेना है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, अपने फेस को धोना नहीं है आपको। अगर आप दिन में कर रहे हैं तो इसे इस तरह से साफ कर लें और दो से तीन घंटे तक ऐसे ही लगा रहने दें। इस बात का ध्यान रखिएगा, अगर आप नाइट में कर रहे हो या फिर दिन में कर रहे हो, आपको कपड़े से साफ़ कर लेना है, फेस को वॉश नहीं करना है। इस तरह से गीले कपड़े से साफ़ कर ले पूरे चेहरे को और साफ़ करने के बाद आपको ऐसे ही छोड़ देना है। आपका चेहरा बिल्कुल भी ड्राई नहीं होगा, आपके चेहरे पे जितनी भी गंदगी है वो साफ़ हो जाएगी, आपकी skin काफ़ी ज़्यादा हद तक गोरी दिखेगी, आपके चेहरे पे बहुत अच्छा ग्लो आएगा। jhaiyan हो चाहे झुर्रियाँ हो या फिर दाग धब्बों की प्रॉब्लम हो वो भी दूर हो जाएगी। तो इस तरह से पूरे चेहरे को साफ़ कर लेना है। उसके बाद आप चाहें तो थोड़ा सा कोकोनट ऑयल अपने चेहरे पे लगा सकते हैं या फिर एलोवेरा जेल लगा सकते हैं। कोई भी ऑयल लगा लेना है अपने चेहरे पे जो आपको सूट करता हो। हल्का सा लगाना है, थोड़ा सा तीन से दो बूंद आपको अपने चेहरे पे लगा लेने हैं। इसी तरह से छोड़ देना है दो से तीन घंटे के लिए। उसके बाद अपने फेस को वॉश करना है। इससे आपके चेहरे पे बहुत अच्छा ग्लो आएगा, आपकी skin काफ़ी अच्छी होने वाली है। तो इस क्रीम को यूज़ कीजिएगा। आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।